सुप्रभात प्रिय विद्यार्थीगण, मैं हिंदी अध्यापक जंगीर सिंह आज कक्षा 10वीं के विद्यार्थियों को कविता नंबर 3 देव पढ़ाने जा रहा हूं और इसका अंतिम पद हम आज पढ़ेंगे। पहले दो पद पढ़ चुके हैं, तो चलिए प्रिय विद्यार्थीगण देखिए, हम इसके जो दो पद पहले पढ़ चुके हैं उसमें सबसे पहला था हमारा सवैया छंद और दूसरा था कवित छंद, और पद नंबर 3 भी हमारा कवित छंद ही है। लेकिन वीडियो में जो आप देख रहे हैं ऊपर लिखा हुआ इस पद के ऊपर सवैया, यहाँ सवैया नहीं है, यहाँ कवित छंद है, इसलिए सवैया काट करके कवित लिख सकते हो। तो प्रिय विद्यार्थीगण, इसके अंदर क्या है, इस पूरे काव्यांश के अंदर जो चांदनी रात है, पूर्णिमा की रात का कवि ने, पूर्णिमा की रात का कवि ने क्या यहाँ वर्णन किया है कि पूर्णिमा की रात को आकाश कैसा नज़र आता है, चारों ओर का वातावरण फिर चांदनी रात में किस तरह से दिखाई देता है, वो वर्णन किया गया है। तो देखिए, शुरू करते हैं इसकी व्याख्या। सबसे पहले इसके शब्दार्थ देख लेते हैं प्रिय विद्यार्थीगण। फटिक सिलानी, फटिक होता है संगमरमर, सिलानी पत्थर, शिला, सौ से सुधार्यो बनाया गया है, सुधा अमृत, चूना भी होता है लेकिन यहाँ अमृत लगाएंगे, इसका अर्थ लेंगे। मंदिर मंदिर, उदधि समुद्र, दधि दही, कोसो जैसा, अधिकाई अत्यंत ज्यादा, उमगे उमड़ना, अमंद मंद होता है धीमा, अमंद न मंद, जो धीमा नहीं है तो क्या बन गया, तेज तीव्र। बाहर बाहर ते से, भीतर भीतर अंदर, लौ तक, बाहर ते भीतर लौ, बाहर से भीतर तक। भीति न दिखे, भीति दीवार, देव कवि का नाम है। दूध को सो दूध जैसा, फेन झाग फैले फैला हुआ है, आंगन आंगन के फरसबंद चबूतरे पर। तारासी तारों जैसी तरुणी युवती, तामे तामे ठाडी खड़ी हुई है, झिलमिली होती झिलमिला रही है। मोतिन की ज्योति, मोतियों की चमक, मिलो मिलती है। मलिका को मकरंद, और मलिका का जो मकरंद है, जो उसका सुगंधित जो भाग है उसका, आरसी दर्पण, अंबर आकाश, आभा चमक, उजा, उजारी प्रकाश, प्यारी प्यारी राधिका राधा, प्रतिबिंब प्रतिबिंब छाया, चित्र, सो लगत जैसो जैसा लगत लग रहा है चंद्र चंद्रमा। तो प्रिय विद्यार्थीगण, अब इसकी हम व्याख्या देख लेते हैं। फटक सॉरी फटिक सिलानी सो सुधार्यो सुधा मंदिर, उददी दधी को सो अधिकाई उमगे अमंद, बाहर ते भीतर लो भीति ने दिखे देव, दूध को सो फेन फैल्यो आँगन फरस बंद, तारासी तरुणी तामे ठाड़ी झिलमिली होती, मोतिन की ज्योति मिल्यो मलिका को मकरंद, आरसी से अंबर में आभासी उजारी लगे, प्यारी राधिका को प्रतिबिंब सो लगत चंद। देखिए विद्यार्थीगण, इस कवित के अंदर कवि देवजी पूर्णिमा की रात का वर्णन करते हुए कहते हैं कि फटिक सिलानी सो सुधार्यो सुधा मंदिर, कि जो वातावरण में ये पूर्णिमा की रात में जो आकाश है इस तरह से दिखाई दे रहा है जैसे अमृत रूपी मंदिर। सुधा मंदिर का मतलब है अमृत रूपी मंदिर, मानो क्या है, किससे बना हुआ है, फटिक सिलानी सो, मानो क्या संगमरमर के पत्थरों से इसको सुधार्यो बनाया गया है, इसका निर्माण किया गया है। मानो ये जो, जो अमृत रूपी मंदिर है इसका निर्माण किससे किया गया है, संगमरमर के पत्थरों से इसका निर्माण किया गया है। और उदधी दधी को सो अधिकाई उमगे अमंद, और ये चांदनी रात में इस तरह से दिखाई देता है जिस तरह से क्या है, जिस तरह से क्या है, उमगे अमंद, अमंद तीव्र तेज, उमगे उमड़ता हुआ अधिकाई अत्यंत, जैसे अत्यंत तेज गति से दधी, दही का जो उदधि समुद्र है, जिस तरह से दही का समुद्र तेज गति से उमड़ता हुआ आता है, उसी प्रकार ये भी क्या है, बिल्कुल सुंदर स्वच्छ दिखाई दे रहा है। ये जो अमृत रूपी मंदिर का निर्माण किया गया है। बाहर ते भीतर लो भीति ने दिखे देव, कहने का मतलब क्या ऊपर वाली दोनों पंक्तियों की चारों ओर चांदनी फैली हुई है, पूरी जो रात है वो जगमगा रही है। बाहर ते भीतर लो भीति ने देख देव, कहते है इस सफेदी के कारण, इस चमक के कारण बाहर से लेकर के भीतर तक, अंदर तक इस मंदिर की मानो क्या कोई दीवार ही दिखाई नहीं देती है। कहने का मतलब जो पत्थर है वो संगमरमर का पत्थर है जो वो पारदर्शी है और बाहर से लेकर के अंदर तक कोई दीवार ही दिखाई नहीं देती है। देव जी ऐसा कहते हैं। दूध को सो फेन फैले आँगन फरसबंद, और देखने पर ऐसा लगता है कि ये जो मंदिर है ना, इसके चबूतरे पर, मंदिर के आँगन में जो चबूतरा है उसके चबूतरे पर मानो क्या है, दूध को सो फेन फैले, मानो दूध की सी झाग फैली हुई है। कहने का मतलब जो ये मंदिर है और इसका जो चबूतरा है वो इतना सुंदर दिखाई दे रहा है, सफ़ेद दिखाई दे रहा है, मानो उस चबूतरे पर क्या है, दूध की झाग फैली हुई हुई। चांदनी रात इस तरह से क्या है दिखाई देती है, या फिर इस तरह चांदनी क्या पूरे वातावरण में फैली हुई है। तारासी तरुणी तामे ठाडी झिलमिली होती, कि तारासी तरुणी तामे ठाडी झिलमिली होती, कि जो चांदनी रात है वो इस तरह से झिलमिला रही है। चांदनी जो रात है अपनी चांदनी के कारण तारों सी, तारों की भांति की जिस तरह तारे झिलमिलाते हैं, टिमटिमाते रहते हैं, उसी प्रकार ये जो चांदनी रात है ये चांदनी के कारण ही झिलमिला रही है। और मोतिन की ज्योति मिल्यो मलिका को मकरंद, और चांदनी रात में चांदनी इस तरह छिटकी हुई है मानो उसकी चमक से ही जो मोतियों की चमक बनी हुई है। और मलिका को मकरंद, और मलिका के फूल को जो सुगंध की प्राप्ति होती है ना, जो उसके अंदर खुशबू, वो भी मानो क्या इस चांदनी रात की जो चांदनी है ना उसी से प्राप्त हो रही है। आरसी से अंबर में आभासी उजियारी लगे, प्यारी राधिका को प्रतिबिंब सो लगत चंद्र। कहते हैं आरसी से अंबर में और आकाश इस तरह से दिखाई देता है कि आरसी से अंबर में कि दर्पण के समान चमकने वाला जो आकाश है ना, आरसी से अंबर में कि दर्पण के समान चमकने वाला आकाश भी मानो क्या है, इस चांदनी रात से की जो चांदनी है, चांदनी रात की जो चांदनी है, इसी से अपनी जो अपना जो प्रकाश है वो ले रहा है, अर्थात इसी के प्रकाश में वो क्या है, चमक रहा है। प्यारी राधिका को प्रतिबिंब सो लगत चंद्र, प्यारी राधिका को बिंब की जो प्यारी राधिका अर्थात जो राधा है ना, प्रतिबिंब सो लगत चंद्र, चंद्रमा भी मानो इस प्यारी राधिका अर्थात ये जो चांदनी रूपी जो राधिका है, राधा है, मानो जो चंद्रमा है ना वो भी इसका प्रतिबिंब हो, इस चांदनी का मानो जो चंद्रमा है ना, वो भी क्या है, एक प्रतिबिंब हो, इसका चित्र हो। कहने का मतलब यहाँ चांदनी रात को या चांदनी रात की जो चांदनी है उसको चंद्रमा से भी क्या है, सुंदर बताया है, सफ़ेद बताया है। और मानो चंद्रमा भी क्या है, इस चांदनी रात की चांदनी से ही चमक रहा है। और प्रिय विद्यार्थीगण देखिए, अब इसका काव्य सौंदर्य कर लेते हैं। जैसे उदधि दधि कोशो, यहाँ पर क्या है, उत्प्रेक्षा अलंकार है। दधि कोशो, दधि कोशो उदधि कोशो में उपमा अलंकार भी है। और इस पूरे काव्यांश में उत्प्रेक्षा, अनुप्रास अलंकार, प्रतीप अलंकार भी है। प्रतीक नहीं, प्रतीप, प्र त के दीर्घ ई की मात्रा और प, प्रतीप अलंकार है। कहाँ पर? प्यारी राधिका को प्रतिबिंब सो लगत चंद। जब यदि यहाँ पर क्या है, राधिका के चेहरे को यदि चंद्रमा से फीका बताया जाता, तब तो हम क्या करते, यहाँ उपमा अलंकार ले लेते, क्योंकि उपमान से जब कहते हैं ना उपमेय की उपमान से, उपमेय की जब उपमान से तुलना करते हैं, उपमेय राधिका है, इसकी यदि उपमान चंद्रमा से तुलना करते तब तो ये हो जाता हमारा उपमा। लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर उसका उल्टा किया गया, उपमान और उपमेय की जो क्रिया है उल्टी है। यहाँ पर उपमान, उपमान की जो तुलना है ना, वो उपमेय से की गई, अर्थात चंद्रमा की तुलना राधिका से की गई है, इसलिए यहाँ उपमा अलंकार न होकर के प्रतीप अलंकार हो जाता है। यहाँ पर क्या है, मुक्तक छंद है और प्रिय विद्यार्थीगण इसके अंदर कवित छंद है, सॉरी मुक्तक नहीं, कवित छंद है। कवित छंद हमने पहले पढ़ा भी है कि इसके जो प्रत्येक चरण में इकतीस मात्राएं होंगी और यति होगी जो पंद्रहवें या सोलहवें वर्ण पर होगी। ये वार्णिक छंद है, इसमें मात्राएं न गिन करके वर्ण गिने जाते हैं, तो पंद्रहवें या सोलहवें वर्ण पर इसकी यति होती है, अल्प विराम लगता है, और इकतीसवें वर्ण पर क्या है, इसका पूर्ण विराम लगता है, पूरा चरण हो जाता है। तो यहाँ पर क्या है, सवैया न होकर के कवित छंद है। और जो इसकी जो भाषा है वो ब्रज भाषा है, तत्सम तद्भव शब्दावली है। तो प्रिय विद्यार्थीगण, इस तरह से इसका काव्य सौंदर्य हो जाता है। आशा करता हूँ कि सभी विद्यार्थी इस वीडियो को बार-बार देखेंगे, अच्छी तरह से समझेंगे और इसकी जो व्याख्या है सप्रसंग व्याख्या अपनी कॉपी में लिखेंगे। धन्यवाद।